टाइटल को देखते हैं, ग्रिम टर्न। ग्रिम का मतलब होता है बहुत ही भयंकर या बहुत ही विकट मोड़। तो जम्मू कश्मीर में जो सिचुएशन है, आप कह सकते हो कि बहुत ही भयंकर मोड़ हमें वहाँ पर देखने को मिला है। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में बहुत ही ज़बरदस्त हिंसा हुई है, जिसमें जो वहाँ के नागरिक हैं उनकी जान गई है। तो उस संबंध में इस एडिटोरियल में हम बात करेंगे। वाइल परस्यूइंग टेररिस्ट, जबकि परस्यू का मतलब होता है किसी चीज़ को फॉलो करना, किसी चीज़ का अनुसरण करना। टेररिस्ट कि भाई ठीक है, केंद्र सरकार जो है आतंकवाद से निपटने का प्रयास कर रही है, तो इस प्रयास को करते हुए the administration should also engage with, कि जो प्रशासन है, एंगेज विथ का मतलब होता है शामिल होना किसी के साथ, civil society in Jammu and Kashmir, कि प्रशासन जो है उसे जम्मू एंड कश्मीर में जो सिविल सोसाइटी सोसाइटी है उसके साथ भी शामिल होना चाहिए। सिविल सोसाइटी का मतलब है जम्मू एंड कश्मीर में आप कह सकते हो कि जो भी लोग हैं जो कि जम्मू कश्मीर की भलाई के लिए काम कर रहे हैं, वहाँ के सभ्य लोग हैं ना, उनके लिए कहा गया है। The killings of seven civilians in Srinagar in six days, कि छः दिनों में सात नागरिक वहाँ के, है ना, सेवन सिविलियंस है ना, सात आम नागरिक जो है उनकी हत्या हुई है, किलिंग्स मार्क। तो ये क्या दिखाता है? मार्क का मतलब है चिन्हित करता है, अ ग्रिम टर्न, कि एक बहुत ही विकट मोड़ हमें देखने को मिला है in the situation in the Kashmir valley, कि जो कश्मीर घाटी है वहाँ पर जो परिस्थितियाँ हैं उनमें एक बहुत ही विकट मोड़ हमें देखने को मिला है। दिस विशियस, विशियस का मतलब है बहुत ही ज़्यादा क्रूरतापूर्ण, माइंडलेस वॉयलेंस है ना, माइंडलेस है ना मतलब बहुत ही बेकार, बेमतलब की वॉयलेंस अगेंस्ट कॉमनर्स, कि जो आम लोग हैं, है ना, जो आम लोग हैं उनके खिलाफ इस तरह का क्रूरतापूर्ण जो हिंसा की गई है। On up by a group, अब ये देखो ऑन अप का मतलब क्या होता है? ऑन अप का मतलब होता है एक तरीके से आप कह सकते हो कि जिम्मेदारी लेना, कि हाँ भाई ये काम मैंने किया है। तो एक ग्रुप ने इसकी जिम्मेदारी ली है, that calls itself the resistance front, और ये ग्रुप अपने आप को क्या कहता है? रेसिस्टेंस फ्रंट। रेसिस्टेंस का मतलब क्या होता है? विरोध करना, किसी चीज़ का प्रतिरोध करना। और ये जो ग्रुप है रेसिस्टेंस फ्रंट है, बिलीव्ड टू बी, इसके बारे में ऐसा माना जाता है a shadow organisation of the Pakistan based Lashkar Taiba, कि यह पाकिस्तान आधारित लश्कर तैयबा का ही एक तरीके से आप कह सकते हो उसी की छाया है ये, है ना, या उसी उसी ग्रुप का एक आप कह सकते हो कि छद्म नाम है। इज़ येट अनदर रिमाइंडर, तो ये जो घटना हुई है एक बार फिर से हमें इस बात को रिमाइंड कराती है of the pathological hatred transnational of the pathological hatred transnational radical Islamism inspire. Inspire का मतलब होता है जगाना, प्रेरित करना।
ट्रांसनेशनल रेडिकल इस्लामिज्म, इसका मतलब ये हुआ कि ट्रांसनेशनल का मतलब होता है राष्ट्र के पार, है ना, एक राष्ट्र के बाहर, एक देश के बाहर। रेडिकल का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा, जब कोई चीज़ आप कह सकते हो कि जो उग्र रूप में होती है ना, बहुत ही ज़्यादा, उसको हम बोलते हैं कि भाई रेडिकल, है ना, बहुत ही ज़्यादा अतिवादी होना, बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम होना, बहुत ही ज़्यादा रिवॉल्यूशनरी होना, उसको हम बोलते हैं रेडिकल। तो Editorial क्या कहना चाहता है कि रेडिकल इस्लामिज्म की बहुत ही ज़्यादा उग्र सुधारवादी इस्लामिज्म जिस तरह के नफ़रत को जगाता है, ये हमें पता चलता है इस घटना से, ना। हेट्रेड। पैथोलॉजिकल का मतलब देखो, एक तो होता है पैथोलॉजिकल का मतलब रुग्ण, है ना, जैसे आप किसी की, किसी के भी बिहेवियर के बारे में कहते हो कि उसका बिहेवियर पैथोलॉजिकल है, इसका मतलब है कि उसका व्यवहार जो है बहुत ही बुरा है और वह स्वीकार करने योग्य नहीं है। The victims include, अब ये जो पीड़ित हुए हैं या जो ये जो हिंसा हुई है उसके जो शिकार लोग हैं उनमें कौन-कौन शामिल हैं? Local Muslims who were branded traitors, local Muslims भी शामिल हैं इस हिंसा में। Who were branded traitors, in local Muslims को जो है इस तरह से इनका एक तरीके से आप कहते हो इनको क्या कहा गया, इनको विश्वासघाती कहा गया कि इनकी हत्या की गई, इनकी किलिंग हुई और इनको जो है ये जो लोकल मुस्लिम्स ये जो मारे गए इनको जो है इस तरह से ब्रांड के रूप में पेश किया गया कि भाई ये विश्वासघाती थे, दगाबाज थे। But the targeting of the Hindu Pandit and Sikh minority communities is unmistakable. Unmistakable मतलब जिसमें कोई गलती ना हो, लेकिन इस, इस चीज़ में किसी तरह की कोई गलती नहीं थी कि भाई इनको भी टारगेट बनाया गया कि इनको हिंदू पंडित और सिख अल्पसंख्यक समुदाय को। Srinagar prominent Kashmiri Pandit chemist, कि श्रीनगर के प्रोमिनेंट का मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण कश्मीरी पंडित केमिस्ट है ना, कि भाई इनकी आपका आप कह सकते हो कि ये इनकी मेडिकल की एक शॉप थी। इनका नाम है Makhan Lal Bindroo, whose decision to stay on. देखो स्टे ऑन का मतलब होता है एक तरीके से बने रहना, कि जब सब लोग छोड़ के जा रहे हो तब भी आप अपने डिसीजन पे बने रहते हो, उसको क्या बोलेंगे, stay on. Through the violent nineteen nineties was seen as a positive omen. Omen का मतलब होता है पॉजिटिव ओमेन का मतलब हुआ शुभ संकेत, कि जो माखन लाल हैं ये कश्मीरी पंडित हैं, इन्होंने जो है डिसीजन लिया था कि भाई, इन्होंने डिसीजन लिया था बने रहने का, कि 1990 में जो हिंसा हुई थी कश्मीरी पंडित्स के खिलाफ कश्मीर में, उसके बावजूद भी इन्होंने वहाँ बने रहने का जो डिसीजन लिया था उसे एक पॉजिटिव संकेत के रूप में देखा गया था by the displaced community. Displaced का कम्युनिटी का मतलब होता है एक ऐसा समाज जिसे अपनी जगह से हटा दिया गया है ना।
वाज गन्ड डाउन, तो इनकी भी जो है हत्या कर दी गई, शूट कर दिया गया। गन डाउन करने का मतलब होता है किसी को शूट कर देना, किसी को मार देना। The killers used epithets such as R S S stooge. देखो एपिथेट का मतलब होता है एडजेक्टिव्स, विशेषण, किसी को निकनेम, किसी को निकनेम देना, है ना, उसको हम बोलते हैं एपिथेट। तो जो हत्या करने वाले थे, जो किलर्स थे, उन्होंने कुछ इन, अ, निकनेम यूज़ किए जिन लोगों की हत्या की गई उनके लिए, जैसे उनको आर एस एस स्टूज कहा गया। स्टूज का मतलब होता है एक तरीके से कठपुतली, है ना, कि भाई उनको आर एस एस की कठपुतली कहा गया, उनको पुलिस का इन्फॉर्मर कहा गया, उनको दगाबाज कहा गया, ट्रेटर कहा गया। फॉर द विक्टिम्स का मतलब है ये जो शिकार लोग हुए, ये जो पीड़ित लोग थे जो मारे गए, इन लोगों के लिए इस तरह के नाम मारने वालों ने यूज़ किए, है ना। इनको ट्रेटर कहा, पुलिस इन्फॉर्मर कहा, आर एस एस स्टूज कहा। Majid Ahmad Gojri and Mohammad Shafi Dar were killed on October second, कि माजिद अहमद गोजरी एंड मोहम्मद शाफी डार, इनकी हत्या कब की गई? 2 अक्टूबर को। On October 7 a Sikh principal and a Kashmiri Pandit, और 7 अक्टूबर को हमें क्या देखने को मिला कि भाई एक सिख प्रिंसिपल और एक कश्मीरी पंडित हु हैड रिटर्न्ड, जो कि लौट आए थे ना, जो कि लौट आए थे to the valley after taking up, है ना, जो कि कश्मीर घाटी में लौट आए थे after taking up a job. इन्होंने क्या किया था, इनको एक जॉब मिल गई थी, जॉब लेने के बाद में ये लौट आए थे कश्मीर में। और जॉब इन्हें कैसे मिल गई थी? Under the prime minister's special job package for migrant Pandit, है ना, कि माइग्रेंट पंडित्स के लिए एक स्पेशल जॉब पैकेज की घोषणा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी। इस पैकेज के तहत जॉब प्राप्त करके ये व्यक्ति जो है, ये दोनों जो है लौट आए थे कश्मीर में ना। माइग्रेंट पंडित का मतलब है यहाँ पे प्रवासी पंडित है ना, जो मतलब अपनी जगह से किसी दूसरी जगह पे चला गया हो। तो इन लोगों को भी वर गन्ड डाउन, है ना, इन लोगों को भी जो है शूट कर दिया गया। Islamist terrorist have sought an ethnic cleansing of the valley for long. Editorial कहता है कि इस्लाम से जुड़े हुए जो आतंकवादी हैं, इन्होंने चाहा है, क्या चाहा है इन्होंने? इथनिक क्लींजिंग, कि प्रजातीय रूप से सफाई की जाए, ऑफ द वैली, पूरी कश्मीर घाटी की। फॉर लॉन्ग का मतलब है लंबे समय से इस्लामिस्ट टेररिस्ट जो हैं उन्होंने इस बात को चाहा है कि एक तरीके से पूरी की पूरी प्रजाति को ही जो है साफ कर दिया जाए। The Pandits had to leave in large numbers in 1990 following violence, कि हिंसा के कारण। देखो फॉलोइंग का मतलब होता है इसका अनुसरण करते हुए, इसके कारण, है ना, इसके बाद में। तो जो कश्मीरी पंडित्स थे उनको बड़ी संख्याओं में 1990 में कश्मीर छोड़ना पड़ा हिंसा के कारण। After 1994 attacks on minorities became episodic. उन्नीस सौ चौरानवे के बाद जो अल्पसंख्यक थे कश्मीर में, उनके ऊपर हमले जो थे वे एपिसोडिक बन गए। एपिसोडिक का मतलब है कि इस तरह का एपिसोड है ना कि भाई उनके ऊपर जो है हमें बार-बार देखने को मिले जब तक, है ना।
But not without periodical outrages है ना, बट नॉट पीरियडिकल का मतलब है जो टाइम टू टाइम होता है ना, एक फिक्स पीरियड के बाद में होता है। आउटरेज का मतलब होता है बहुत ही भयंकर गुस्सा। But not without periodical outrages, लेकिन हमें साथ साथ क्या देखने को मिला, एक मतलब कुछ एक नियमित अंतराल के बाद, नियमित या अनियमित अंतराल के बाद आप कह सकते हो कि बहुत ही भयानक जो है भीषण गुस्सा देखने को मिला, जैसे कि वांधामा मसाकर। मसाकर का मतलब होता है एक बड़े पैमाने पर लोगों की हत्या। When 23 pandits were shot dead in January. तो देखो क्या किया गया, ये जो वंधामा मसाकर की घटना हुई, इसमें क्या हुआ कि 23 जो कश्मीरी पंडित थे इनको जो है जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे में जो है शूट कर दिया गया। एंड द चिट्टी सिंहपुरा मसाकर, और इस ये जो चिट्टी सिंहपुरा हत्याकांड हुआ इसमें क्या किया गया, in which 35 Sikhs were killed in Anantnag in March 2000। मार्च 2000 में अनंतनाग नामक स्थान पर 35 जो सिख थे उनको उनकी हत्या कर दी गई। The wave of violence is taking place, take place का मतलब है घटित होना, अगेंस्ट द बैकड्रॉप का मतलब है पृष्ठभूमि, ऑफ एन अपटिक, अपटिक का मतलब है बढ़ोतरी होना, in tourist flow, tourist inflow to the valley. Editorial कहता है कि ये जो हिंसा की लहर अभी हाल ही में कश्मीर में हमें देखने को मिली है, ये घटित हुई है, ये हिंसा घटित हुई है इस पृष्ठभूमि में, किस पृष्ठभूमि में कि हमें एक वृद्धि देखने को मिली है ना कि टूरिस्ट जो हैं उनका इनफ्लो, टूरिस्ट जो है कश्मीर वैली में आ रहे हैं। And the centre's push to promote, और केंद्र सरकार जो है पुश प्रोत्साहित कर रही है ना, इस बात के लिए जोर लगा रही है। टू प्रमोट का मतलब है केंद्र सरकार इस बात को प्रमोट करना चाहती है, इस बात का प्रचार करने की कोशिश कर रही है। क्या? A raft of development. Raft of का मतलब होता है मतलब कई सारी चीज़ें हैं ना, जैसे अ राफ्ट ऑफ समथिंग का मतलब होता है ए लार्ज अमाउंट ऑफ या a large number of something. Development schemes कि भाई एक तरफ तो केंद्र सरकार कई तरह की विकास से जुड़ी हुई जो योजनाएँ हैं उनको प्रमोट करने की कोशिश कर रही है, और इसी पृष्ठभूमि में हमें ये हिंसा देखने को मिल रही है। The administration is also encouraging, the administration is also encouraging the pandits to return, कि जो प्रशासन है वह भी प्रोत्साहित कर रहा है कश्मीरी पंडित्स को वापस लौटने के लिए। A nine week long outreach, outreach का मतलब होता है पहुंच, कि भाई आप दूर दराज क्षेत्रों तक पहुंचते हो, of the centre in Jammu and Kashmir where union ministers are visiting remote districts, कि आप कह सकते हो एक नाइन वीक नौ है ना भाई, एक नाइन वीक लॉन्ग है, नौ सप्ताह से नौ सप्ताह से संबंधित एक लंबी पहुंच बनाने की कोशिश की जा रही है केंद्र सरकार के द्वारा जम्मू कश्मीर में। इसके तहत क्या किया जा रहा है, जो यूनियन मिनिस्टर्स हैं, है ना, केंद्रीय मंत्री हैं, वे विजिट कर रहे हैं। किस चीज़ का विजिट कर रहे हैं, किस चीज़ का दौरा कर रहे हैं, रिमोट डिस्ट्रिक्ट, कि जम्मू कश्मीर के दूरस्थ जो ज़िले हैं उनका दौरा यूनियन मिनिस्टर्स के द्वारा किया जा रहा है, including those closer to the LOC, उन जिलों का भी दौरा किया जा रहा है जो कि लाइन ऑफ कंट्रोल के पास में है।
Is underway, underway का मतलब इस पर काम जारी है, है ना, ये चल रहा है। Union home minister Amit Shah could make a visit later this month. Later का मतलब है बाद में, और यहाँ पे कुड आया है पॉसिबिलिटी के लिए, चांसेस के लिए ना, कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी इस महीने के अंत में अपना कश्मीर दौरा कर सकते हैं। Strict directives were issued to unfurl. देखो अनफर्ल का मतलब होता है कोई चीज़ जो फोल्डेड है ना उसे अनफोल्ड करना, फैलाना किसी चीज़ को, है ना, खोलना किसी चीज़ को। Unfurl the national flag in all government buildings. तो बहुत ही सख्त निर्देश दिए गए थे कि जो राष्ट्रीय ध्वज है उसे सरकारी बिल्डिंग्स पर फैलाया जाए, खोला जाए ना, यानी कि झंडा फहराया जाए, इंक्लूडिंग स्कूल्स ऑन अगस्त 15, है ना, कि 15 अगस्त को नेशनल फ्लैग को अनफर्ल करने के स्ट्रिक्ट आदेश केंद्रीय सरकार की तरफ से जारी किए गए थे। There is also a higher level of intolerance by the administration, कि एक और उच्च दर्जे का हमें जो है असहनशीलता, उच्च दर्जे का इंटॉलरेंस हमें देखने को मिलता है एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा ना, असहनशीलता, which does not spare even the political activities of mainstream parties. ये विच आया है एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ना, कि भाई जो प्रशासन है डजंट स्पेयर, स्पेयर का मतलब है छोड़ना, प्रशासन जो है नहीं बख्शता, नहीं छोड़ता, यहाँ तक कि political activities of mainstream parties, कि जम्मू एंड कश्मीर की मुख्य राजनीति से जुड़ी हुई जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनकी एक्टिविटीज़ को भी प्रशासन नहीं बख्शता। There is an aggressive drive, aggressive का मतलब है बहुत ही ज़्यादा आक्रामक, ड्राइव का मतलब है एफर्ट, प्रयास, टू, यहाँ पे टू आया है भी के लिए, टू पनिश गवर्नमेंट स्टाफ, यहाँ तक कि एक आक्रामक प्रयास भी देखा गया है, उस आक्रामक प्रयास में ये देखा गया है कि जो गवर्नमेंट स्टाफ है उसको भी पनिश करने की कोशिश की गई है, अगर ऐसा पता चलता है, सस्पेक्टेड टू बी, है ना, सस्पेक्ट का मतलब होता है एक तरीके से आप कहते हो कि भाई सस्पेक्ट होने का मतलब है संदेह होना, suspected to be separatist sympathiser, separatist का मतलब हुआ अलगाववादी और सिंपैथाइजर का मतलब हुआ सहानुभूति दिखाने वाले, कि अगर ऐसा लगता है कि कोई गवर्नमेंट स्टाफ है वह अलगाववादियों के साथ सहानुभूति दिखाने का, दिखाने का मतलब ऐसा लगता है कि भाई ऐसा संदेह होता है कि कोई गवर्नमेंट स्टाफ जो है वह अलगाववादियों के साथ सहानुभूति दिखा रहा है, तो उसके साथ भी जो है आक्रामक बर्ताव करने की कोशिश की गई है, है ना, प्रशासन के द्वारा भी। Civilians are soft targets for the terrorist in this milieu. Milieu का मतलब होता है वातावरण, कि ये जो वातावरण हम कश्मीर में देख रहे हैं वर्तमान में, इसमें जो नागरिक हैं वे बहुत ही आप कह सकते हो सॉफ्ट टारगेट्स हैं आतंकवादियों के लिए। According to police figures, police के आंकड़ों के अनुसार जम्मू एंड कश्मीर सा 28 सिविलियन किलिंग्स, कि जम्मू एंड कश्मीर ने क्या देखा कि 28 जो है एक तरीके से 28 जो है सिविलियन किलिंग्स, 28 जो है नागरिक मारे गए।
सरपास, सरपास का मतलब है अधिक होना, है ना, कि भाई कोई आंकड़ा है उससे अधिक होना। सरपासिंग द 22 कैजुअलिटीज़ का मतलब है मारे गए लोग। ऑफ सिक्योरिटी पर्सनल, सुरक्षा कर्मी, सो फार का मतलब है अब तक, दिस ईयर, कि जम्मू एंड कश्मीर में अब तक 22 सुरक्षाकर्मी जो है मारे गए हैं और इन 22 सुरक्षा कर्मियों से अधिक संख्या मरने वाले नागरिकों की हो गई है 28। ऑफ द 28 किलिंग्स, कि भाई ये जो 28 आप कह सकते हो कि ये जो 28 हत्याएं हुई हैं, फोर वर लोकल हिंदूज, इनमें 4 लोकल हिंदूज थे, एक सिख व्यक्ति था, 2 नॉन लोकल हिंदू लेबरर्स, इसके अलावा 2 अन्य आप कह सकते हो कि नॉन लोकल हिंदू है ना, मजदूर वर्ग थे, लेबरर्स थे, काम करने वाले थे, एंड 21 लोकल मुस्लिम्स और 21 लोकल मुस्लिम्स थे, 23 वर पॉलिटिकल वर्कर्स, 23 राजनीतिक कार्यकर्ता थे, with most from the BJP, और ये जो राजनीतिक कार्यकर्ता थे इनमें से अधिकांश जो है बीजेपी से संबंधित थे। No society can tolerate such violence, editorial कहता है कि कोई भी सोसाइटी इस तरह की हिंसा को नहीं सह सकती, इस तरह की हिंसा को बर्दाश्त नहीं कर सकती। बट लेकिन वाइल परस्यूइंग टेररिस्ट, अब देखो इस वाइल शब्द का हम प्रयोग करते हैं जब दो गतिविधियाँ एक साथ चलती हैं ना, दो गतिविधियाँ पैरेलल चलती हैं ना, एक तरफ ये काम चल रहा है और साथ ही साथ दूसरा काम चल रहा है ना, जब दो गतियाँ बिल्कुल पैरेलल चलती हैं ना तो उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम उसके लिए हम प्रयोग करते हैं वाइल का। बट वाइल परस्यूइंग टेररिस्ट, कि भाई ठीक है आतंकवादियों का पीछा सरकार कर रही है, आतंकवाद को फॉलो जो है सरकार करने की कोशिश कर रही है। The administration should also engage with, लेकिन जो प्रशासन है उसे सम्मिलित होना चाहिए किसके साथ में, political parties and civil society organisation, कि विभिन्न सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं, यानी कि विभिन्न सभ्य आप कह सकते हो कि जो लोग हैं। देखो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन में क्या है कि जैसे जाने माने पत्रकार हैं, फिल्मकार हैं, या फिर आप कह सकते हो कि किसी प्रमुख पेशे से संबंधित रिटायर्ड लोग हैं, इनका जो ग्रुप होता है ना, जो कि किसी पर्टिकुलर क्षेत्र या पर्टिकुलर राज्य की भलाई के लिए काम करता है, उसको हम सिविल सोसाइटी में काउंट करते हैं। तो एडिटोरियल कहता है कि विभिन्न तरह के संगठन हैं, सिविल सोसाइटी संगठन हैं, विभिन्न तरह की राजनीतिक पार्टीज हैं, उनके साथ प्रशासन को मिलकर काम करना चाहिए और आतंकवाद से निपटना चाहिए।